Splitting theory. Actually crystal field theory लिखा हुआ है, पर अगर हम एक्चुअली बात करें तो that is crystal field splitting theory है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी के अंदर हमें आ, कुछ एक कंसेप्ट्स हैं जो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के साथ कंपेयर करने पड़ेंगे और ये चीज़ हमें बहुत ईजीली समझ में आ जाएगी। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के पास <clears throat> ये पॉइंट था कि ये कहता है कि लीगेंड्स और जो मेटल है उसके बीच में हाइब्रिडाइजेशन होता है, ठीक है। यहाँ पर इस कंसेप्ट के अंदर हाइब्रिडाइजेशन का कोई भी पार्ट यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया है। It means according to this theory यहाँ हाइब्रिडाइजेशन नहीं होगा। तो फिर क्या होगा अगर हाइब्रिडाइजेशन, बिकॉज हाइब्रिडाइजेशन वहाँ होती है जहाँ पर कौन सा बॉन्ड होगा, कोवेलेंट बॉन्ड होगा, ठीक है। और हमें वैकेंट ऑर्बिटल्स की वहाँ पर रिक्वायरमेंट्स होगी, ठीक है। जितने वैकेंट ऑर्बिटल होंगे उसी के बेसिस पर हम उसकी हाइब्रिडाइजेशन को डिफाइन कर देते हैं according to the valence bond theory. But यहाँ पर क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी के अंदर ऐसा नहीं है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी क्या कहती है कि जो मेटल और लिगेंड है, they will work as a point charges. As ligand have the electrons so it contain negative charge, और metal has the short span of the electron so it has the positive charge. तो ये स्लाइटली पॉजिटिवली चार्ज होगा, ये स्लाइटली नेगेटिव चार्ज होगा और इनके बीच में जो इंटरेक्शन होगी इस वजह से, <clears throat> ठीक है। एक पॉइंट जो हमें और ध्यान में रखना है इस थ्योरी के अंदर, अभी जैसा कि हम सारा कुछ समझेंगे, ये है डी ब्लॉक के ऑर्बिटल्स, ये डी ऑर्बिटल्स है। डी ऑर्बिटल्स का जो ये वाला ऊपर वाला पोर्शन है ये है d x square minus y square और ये है डी जेड स्क्वायर। इनको बोलते हैं हम axial orbital, they are considered to be as axial orbital. ये एक्सियल होते हैं और ये क्या होते हैं, non axial orbital. These are considered to be as non axial orbital. ये एक्सियल और नॉन एक्सियल ऑर्बिटल इस वजह से कहलाते हैं क्योंकि ये एक्सिस के ऊपर होते हैं। These orbitals are on the axis, ये आप देख सकते हैं, ये जो डबल डम्बल आप पोर्शन देख रहे हैं ये एक्स और वाई स्क्वायर के ऊपर है और यहाँ पर जेड स्क्वायर के ऊपर है और ये एक रिंग फॉर्म में आपको इलेक्ट्रॉन घूमता हुआ दिखाई देता है, पर होता ये एक्सिस के ऊपर है। बट यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ऑन द एक्सिस नहीं है, ये एक्सिस से 45 डिग्री के एंगल पर होते हैं, ठीक है, ऑन द एक्सिस नहीं होता है। तो यहाँ पर ऑन द एक्सिस नहीं होगा, ये एक्सिस से हटके होगा। तो यहाँ पर इसलिए वजह से इनको क्या बोल देंगे हम, नॉन एक्सियल ऑर्बिटल्स, ठीक है। हम ये चीज़ मान के चलते हैं कि जो लिगेंड है वो मेटल को एक्सिस के ऊपर अप्रोच करता है, ऑन द एक्सिस अप्रोच करता है। हम थोड़ा सा यहाँ पर बॉक्स के अंदर अगर इसको बनाने की कोशिश करें तो आप थोड़ा सा समझ पाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ये है आपका एक्स एक्सिस, ये है आपका वाई एक्सिस और ये है जेड एक्सिस, ठीक है। सो लिगेंड कहाँ से अप्रोच करेगा, टुवर्ड द एक्सिस. लिगेंड जो है वो टुवर्ड द एक्सिस इसको अप्रोच करेगा, जिसके कारण क्या होगा, जो ऑर्बिटल एक्सिस के ऊपर हैं जो ऑर्बिटल ऑन the axis हैं, ठीक है, उनकी इसके पास भी इलेक्ट्रॉन्स है और इसके पास भी इलेक्ट्रॉन्स तो अवेलेबल हैं, ठीक है, नो डाउट वो कंप्लीटली फिल्ड नहीं है बट इलेक्ट्रॉन्स तो अवेलेबल है ना। सो इन इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन की वजह से इनके बीच में क्या हो जाएगा, रिपल्शन हो जाएगा, बढ़ जाएगा, रिपल्शन जो है वो बढ़ जाएगा। हमें ये पॉइंट एक ध्यान रखना है। तो फर्स्ट पॉइंट हमें क्या चीज कंसीडर करनी है, रिपल्सिव फोर्सेस हो जाएँगी between axial and axial and जो, अ, एक्सियल ऑर्बिटल एंड लिगेंड्स के बीच में, ठीक है। और दूसरा, यदि हम, अ, नॉन एक्सियल की बात करें, नॉन एक्सियल 45 डिग्री के एंगल पर यहाँ पर होगा और ये इधर भी इलेक्ट्रॉन है और इसके पास भी इलेक्ट्रॉन है। अब ये उसके रास्ते में नहीं है, मतलब इसका जो, अ, जो फार अपार्ट है ये, अ, 45 डिग्री के एंगल पर है, तो ये उसके वे में नहीं है। So due to this reason इन दोनों के बीच में जो रिपल्सिव फोर्सेस होंगी वो कम होंगी। तो less repulsive forces, repulsive forces जो नॉन एक्सियल होंगे, जो क्या होंगे, नॉन एक्सियल होंगे, जो लिगेंड के साथ यहाँ पर आपको, अ, अप्रोच करते हुए दिखाई देंगे। So due to this reason हम देख सकते हैं कि जो <clears throat> ऑन द वे होंगे, मतलब ऑन the axis होंगे, उनके बीच में रिपल्सिव फोर्सेस बढ़ जाएगी, और जो ऑन the way नहीं होंगे, यानी कि जो उससे 45 डिग्री के एंगल पर होंगे, उनके बीच में रिपल्सिव फोर्सेस कम हो जाएँगे, ठीक है। ये दो पॉइंट आपको याद रखने, क्योंकि इन्हीं पॉइंट के बेसिस पर हम आगे अपनी स्टडी करेंगे। पहला, यहाँ पर दोनों के बीच में पॉइंट चार्जेस होते हैं, मतलब सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं कि ये आयनिक बॉन्ड की तरह एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन नहीं होगा, ठीक है। दूसरा, अ, डी ऑर्बिटल जो है वो यहाँ पर, अ, टू टाइप्स में हमने डिवाइड कर दिया, वन is axial और दूसरा क्या हो गया, नॉन एक्सियल। एक्सियल के बीच में, अ, रिपल्सिव फोर्सेस जनरेट हो जाएँगी और नॉन एक्सियल के बीच में रिपल्सिव फोर्सेस जनरेट नहीं होंगी, क्योंकि लिगेंड जो है उसे ऑन the axis पर अप्रोच करेगा। Now see definition देखते हैं। In the crystal field theory the electrons pair on the ligand are viewed as the point negative charge. As I told you कि जो लिगेंड है उसके ऊपर पॉइंट नेगेटिव चार्ज होगा क्योंकि उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन होंगे, and interact with the d orbital on the central metal ion, and the nature of the ligand and the tendency toward the covalent is ignored. As I told you कि यहाँ पर कोई कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं होगा, वो टेंडेंसी यहाँ पर क्या हो जाएगी, इग्नोर हो जाएगी। तो हमें उस पार्ट को नहीं कंसिडर करना है कि अब इनके बीच में कोई कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा या हाइब्रिडाइजेशन होगी, ठीक है। नेक्स्ट, अभी ये कुछ <clears throat> स्ट्रक्चर्स के बारे में दिखा रखा है, हम स्ट्रक्चर्स को भी स्टडी करेंगे। स्ट्रक्चर क्या है, ligand views as the point charges at the corners of the octahedron affect the d orbital differently. As I told you, ligand के ऊपर क्या पॉइंट चार्ज होगा, नेगेटिव वाला। ये आप देख सकते हैं कि ऑक्टाहेड्रल पार्ट के अंदर लिगेंड जो है वो नेगेटिव चार्ज के साथ यहाँ पर अटैच है इस सभी जगह पे, ठीक है। ध्यान रखने वाली बात यह है, ये वही केसेस के अंदर एक्सियल हैं और ये वही केसेस के अंदर नॉन एक्सियल है, नॉन एक्सियल है। Ligand overlap with the orbital lobe resulting in a strong repulsion. So ligand जो है, जो लोब है, जिस जो कि एक्सिस के ऊपर ही है, अब जैसे ये भी नेगेटिव चार्ज है और यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि यहाँ पर ऑर्बिट, ऑर्बिटल अपने आप में ऑर्बिटल क्यों कहलाता है, क्योंकि वहाँ पर probability of finding the electron ज़्यादा होती है, तो ये ऑन the axis होंगे, जिसकी वजह से यहाँ रिपल्सिव फोर्सेस जनरेट होंगी, बढ़ जाएगी, स्ट्रॉन्ग रिपल्शन होगा, ठीक है। ये ऑन the way है, लिगेंड भी यहाँ से अप्रोच, अप्रोच, अप्रोच कर रहा है, यहाँ से अप्रोच कर रहा है, यहाँ से अप्रोच कर रहा है, तो नेचुरली यहाँ पर आपको रिपल्सिव फोर्सेस ज़्यादा देखने को मिलेंगी। क्लियर। यहाँ पर देखिए <clears throat> lobe ये रही और लिगेंड कहाँ से अप्रोच कर रहा है, एक्सिस के थ्रू अप्रोच कर रहा है, तो यहाँ रिपल्सिव फोर्सेस आपको कम देखने को मिलेंगी। So ligands come in between the orbital lobe resulting in the weak repulsive repulsion, ठीक है। वीक रिपल्सिव फोर्सेस या वीक रिपल्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी जो नॉन एक्सियल होंगे। क्लियर। सो नेक्स्ट, अ, जो हमारे पास पॉइंट है हम उसको समझते हैं कि crystal field, sorry crystal field, uh, splitting theory जो है, तो, uh, next we are having the crystal field, uh, splitting theory, जो ऑक्टाहेड्रल एंटिटीज में वो कैसे होगी हम उसको देखते हैं। The repulse, repulsion between the ligands lone pair, जो लिगेंड्स के लोन पेयर्स हैं, and the d orbital on the metal result in splitting of the energy of the d orbital. इस वर्ड को समझते हैं, स्प्लिटिंग क्या है। स्प्लिटिंग को यदि हम हिंदी में देखें तो इसका मतलब होता है टूटना, स्प्लिट हो जाना, ब्रेक हो जाना, ठीक है, ब्रेकिंग, ब्रेक हो जाना। अब देखिए क्या है, ये रहा टोटल डी ऑर्बिटल, ठीक है, वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है। ये रहा डी एक्स वाई, ये रहा डी वाई जेड, ये रहा डी जेड एक्स, ये तीनों के तीनों हैं नॉन एक्सियल, ये रहे नॉन एक्सियल, और ये दोनों हम मान लेते हैं, ये रहा d x square minus y square और ये रहा डी जेड स्क्वायर, तो ये क्या हुआ, एक्सियल। अब स्प्लिटिंग का कारण क्या है, ये दोनों के दोनों हैं एक्सिस के ऊपर। अब ये एक्सिस के ऊपर है और लिगेंड इन्हीं के तौर पे अप्रोच करेगा, जैसा कि हमने पिछली स्लाइड के अंदर देखा, तो यानी कि इन दो ऑर्बिटल्स की एनर्जी जो है वो बढ़ जाएगी। और ये क्या है, नॉन एक्सियल है, यानी कि यहाँ लिगेंड और इनके बीच में रिपल्सिव फोर्सेस घट जाएगी, तो इनकी एनर्जी जो है वो घट जाएगी। तो क्या होगा, इसकी स्प्लिटिंग हो जाएगी, यानी कि अपर साइड की तरफ यानी कि हायर एनर्जी की तरफ तो एक्सियल ऑर्बिटल चले जाएँगे, जिसके अंदर से कौन से आएँगे, d x square minus y square और डी जेड स्क्वायर, और लोअर की तरफ कौन से आ जाएँगे, तीन ऑर्बिटल आ जाएंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, ई जी, ठीक है। यहाँ पर हम इसे क्या बोलेंगे, ई जी, और इसे क्या बोलते हैं, टी टू जी। ये याद रखना है, ये थोड़ा सा पार्ट आपको ध्यान रखना है, अभी मैं उसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। सो यहाँ पर जो है डी जेड स्क्वायर, जैसा कि आपको बताया था एक्सियल है, D X square minus Y square axial है, तो इसको क्या बोला गया, ई जी, ठीक है। ये ऑन the axis होते हैं, जिसके कारण इनकी एनर्जी बढ़ जाएगी और देख सकते हैं कि ये हायर एनर्जी लेवल पर चले जाएंगे। ग्राफिकली हम फिर भी इसको कंसीडर करेंगे, अभी सिर्फ आपको समझना है। और ये रहे D Y Z, D Z X, D X Z और डी एक्स वाई। यहाँ पर ये नॉन एक्सियल है तो इनकी एनर्जी घट जाएगी, ये रहे नीचे की तरफ आ गए, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि इसको बोला क्या गया, टी टू जी, ठीक है। नेक्स्ट, अभी देखिए कि क्या हुआ, ये वही, अ, हमारे पास, अ, जो अभी मैंने आपको पीछे दिखाया था, ये पांचों के पांचों ऑर्बिटल हैं डी के, जो डीजनरेटेड है। डीजनरेटेड मतलब अभी के अभी इनकी जो एनर्जी है वो बिल्कुल सेम है, अभी इनकी एनर्जी में कोई डिफरेंस नहीं आया। तो जैसे ही इसको लिगेंड अप्रोच करेगा, लिगेंड अप्रोच करते ही इन सब की एनर्जी ऊपर की तरफ बढ़ेगी, सबकी एनर्जी, पांचों की पांचों की एनर्जी बढ़ेगी, पर उन पांचों में से दो की एनर्जी कुछ ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिसको हमने क्या बोला, ई जी, जिसके अंदर एक्सियल आ गए। So these are the axial orbital. और जो तीन है नॉन एक्सियल, उनकी एनर्जी उनसे कम हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, डी ऑर्बिटल की क्या हो गई, स्प्लिटिंग हो गई ना। पांच थे जो डीजनरेटेड थे, पर अब किस बेस पर डिफरेंट हो गए कि एक तो हाई एनर्जी जोन में चला गया और एक लो एनर्जी जोन में चला गया। यहाँ पर आप एनर्जी लेवल देख सकते हैं कि energy level top to bottom increase हो रहा है। ये किसमें था, ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टल फील्ड में। यहाँ पर, अ, नॉर्मल वे में देखें तो ये रहा डी ऑर्बिटल, डी ऑर्बिटल जो ऊपर की तरफ चला गया वो क्या हुआ आपका एक्सियल, और नीचे की तरफ क्या आ गया नॉन एक्सियल। इसको हमने क्या बोल दिया ई जी, और इसको क्या बोल दिया टी टू जी। क्लियर। और ये, ये जो गैप आया इसके बीच में, उसको हमने किससे डिनोट किया, डेल्टा से, डेल्टा ओ से। ठीक है, देखिए नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट is यहाँ पर है crystal field splitting in the tetrahedral coordination entity. अब टेट्राहेड्रल की बात करते हैं। अभी तो हमने ऑक्टाहेड्रल की बात की, ऑक्टाहेड्रल मतलब अभी हमने एम एल सिक्स का केस डिस्कस किया, अब हम डिस्कस कर रहे हैं एम एल फोर का केस। इसका केस थोड़ा डिफरेंट है। इसके केसेस के अंदर देखिए, in the tetrahedral coordination entity formation of the d orbital splitting is inverted. First of all ये इन्वर्ट हो जाता है। इन्वर्ट का मतलब वहां ऊपर की तरफ क्या आ गया था, ई जी, अब ऊपर की तरफ क्या चला जाएगा, टी टू जी, यानी कि तीन ऑर्बिटल आपको ऊपर से मिलेंगे। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान में रखनी है, यहाँ पर हम ई को ओमिट कर देते हैं, मतलब टी टू और नीचे की तरफ क्या रहता है, ई। ठीक है, तो ऊपर टी टू रहेगा, नीचे ई रहेगा, इस चीज़ को ध्यान रखना। And is smaller as compare to the octahedral crystal field splitting. Actually इसमें जो स्प्लिटिंग होती है वो बहुत ही कम होती है, तो कम स्प्लिटिंग की वजह से क्या होता है कि <clears throat> यहाँ पर जो इन्वर्जन आपको देखने को मिलता है, inversion in the एम एल सिक्स केस, यानी कि हम कह सकते हैं कि टेट्राहेड्रल के जो केसेस होंगे उसके अंदर आपको इन्वर्टेड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं ग्राफिकली, यहाँ पर <clears throat> ये जो ग्राफ है, एक्चुअली जो लीगेंड है वो आपको कहाँ से अप्रोच होता दिखाई देगा, ऑन the axis पर ही वो अप्रोच हो रहा है। ये रहा आपका लीगेंड, ये रहा लीगेंड, ठीक है, ये रहा लीगेंड, ये रहा लीगेंड। हमारे पास चार ही लीगेंड है जिन्होंने ये चार कॉर्नर्स आपको देखने को मिल रहे हैं, चार कॉर्नर्स आप यहाँ पर अवेलेबल है। पर हमारा जो ऑर्बिटल है वो कहाँ पर है, इस एक्सिस पर है, जो उसके संपर्क में नहीं आएगा, ठीक है, जिसकी वजह से इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। बट यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर अगर हम देखेंगे कि जो जिस जगह लिगेंड है उसी, उसी डायरेक्शन में आपको क्या दिखाई दे रहा है, आपको ऑर्बिटल की डायरेक्शन भी दिखाई दे रही है, ठीक है। ड्यू टू this reason, क्योंकि टेट्राहेड्रल का केस है, यहाँ पर आपकी जो, अ, पोजीशंस है वो चेंज हो जाएंगी, जिसकी वजह से ई, यहाँ पर मैं ई जी की बात नहीं कर रहा, ई की बात कर रहा हूँ, ई की एनर्जी, अ, जो है वो घट जाएगी और टी टू की एनर्जी बढ़ जाएगी। देखते हैं कैसे। यहाँ पर आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, जैसे कि आपने देखा कि <clears throat> tetrahedral crystal field, ये टेट्राहेड्रल है, टेट्राहेड्रल के अंदर आपने देखा कि जो पोजीशंस है it is just like ये प्रिज्म आपको अंदर की तरफ दिखा रखा है, ठीक है। जो, अ, लिगेंड है वो यहाँ से अप्रोच कर रहा है और ये कंप्लीट, अ, जो है ऑर्बिटल्स आपको शो किए हुए हैं, ठीक है। इन कंप्लीट ऑर्बिटल्स के अंदर ये जो है इन पोजीशंस पे एक, दो, तीन और चार, चार पोजीशन से जो लिगेंड है वो इसको अप्रोच कर रहा है और बाय this way यहाँ पर आपको स्प्लिटिंग देखने को मिलेगी। You can see the E over here and T two over here, ठीक है। जो इन दोनों के बीच में गैप रहेगा, एनर्जी गैप रहेगा, जो स्प्लिटिंग है delta T, that is splitting in the tetrahedral, T, T denotes the tetrahedral, ठीक है। जो ऊपर वाला रहेगा वो टू बाय फाइव रहेगा और नीचे वाला क्या रहेगा, थ्री बाय फाइव रहेगा, ठीक है। टोटल हम इसको वन के स्केल पे काउंट करते हैं, ठीक है, बाय this way. यहाँ पर, अ, colour in the coordination compound, so coordination compound colourful क्यों होते हैं, यहाँ पर हमें उसका आंसर मिलेगा। कलरफुल होने का रीज़न ये है कि फॉर एग्जांपल हम, अ, एक बार यदि बात करें, अ, ये रहा हमारा डी ऑर्बिटल, डी ऑर्बिटल का जो ऊपर वाला पोर्शन रहा T two, uh, sorry E G का और नीचे वाला पोर्शन रहा टी टू जी का, तो इनके बीच में ये रहा एनर्जी गैप, ठीक है। यहाँ पे यदि कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद है और इसको एक्स्ट्रा एनर्जी बाहर से सप्लाई हुई तो ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, अगर ऊपर की तरफ स्पेस है तो, ठीक है। तो जैसे ही वो अपनी ग्राउंड स्टेट में एंटर करेगा वापस में, तो जितनी एनर्जी वो एब्जॉर्ब करके गया है उतनी एनर्जी को क्या करेगा, ये एमिट करेगा और ड्यू टू this emission वो क्या करेगा, ये कलर शो करते हैं। सो, ये इसे, इसे एक स्पेशल नाम दिया गया, नीचे भी डी ऑर्बिटल है और ऊपर की तरफ भी क्या है, डी ऑर्बिटल है, इसको बोलते हैं डी टू डी ट्रांजिशन, क्या बोला जाता है इसे? D to D transition. So due to D to D transition आप क्या देखते हैं कि जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स है वो कलरफुल होते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी कलर्स बेसिकली हमारे पास तीन ही कलर होते हैं, रेड, ग्रीन और ब्लू, और इसी की वजह से जो, इन्हीं के कारण जो हमारे सेकेंडरी जो कलर्स हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। These are the secondary colours और ये उसके कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये these are the wavelength, जैसी जैसी वेवलेंथ वो एब्जॉर्ब करते जाएँगे वैसे वैसे वो कलर को शो करते जाएँगे। लाइक this आप देख रहे हैं कि C U H two O four blue colour show कर रहा है, येलो कलर शो कर रहा है, और बाय this way वो आप देख सकते हैं। Now see some limitations of the crystal field splitting theory. कुछ लिमिटेशंस है इसकी। Consider ligand as a point charge and dipole only, ठीक है। यहाँ पर लिगेंड को भी एक पॉइंट चार्ज कंसीडर किया गया, ठीक है, जो सिर्फ और सिर्फ डाइपोल में हो सकता है। Does not take into account of the overlap of the ligand and the metal. जैसा कि वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में देखा गया था, लिगेंड और मेटल के बीच में एक ओवरलैपिंग वहाँ पर कंसीडर की गई थी, बट यहाँ पर कोई ओवरलैपिंग का केस कंसीडर नहीं किया गया। It does not take into account the covalent character, बिल्कुल ही स्किप कर दिया, क्योंकि हम जानते हैं कि कोई भी आयनिक बॉन्ड कंप्लीटली आयनिक नहीं होता, कोई भी कोवलेंट बॉन्ड कंप्लीटली कोवलेंट नहीं होता, तो उसको यहाँ पर इन्होंने बिल्कुल ही इग्नोर किया। Fails to explain the CO, ये हम अभी आगे स्टडी करेंगे, the strong ligand and the C N in the complex having the metal the low oxidation state, तो ये इन्होंने बिल्कुल भी एक्सप्लेन नहीं किया। नाउ एक स्पेशल केस है कार्बोनिल का, जो वहाँ पर अभी बात करें। कार्बोनिल के केसेस में हम स्पेशल बॉन्डिंग की बात करते हैं, जिसके अंदर सिनर्जिक बॉन्डिंग रोल प्ले करती है। The homoleptic, याद रखें ये होमोलेप्टिक है। होमोलेप्टिक कौन से थे? जिसमें सेम लिगेंड्स प्रेजेंट हो, तो सेम होमोलेप्टिक कार्बोनिल्स यानी कि सभी के सभी जो लिगेंड्स है वो क्या है, कार्बोनिल है, are form by the most of the transition metal. Transition metal की वजह से यहाँ पर कार्बोनिल कंपाउंड्स की फॉर्मेशंस होती हैं। These carbonyl have the simple and well defined structures, इनकी सिंपल और वेल डिफाइंड स्ट्रक्चर्स होती है। सो टेट्रा कार्बोनिल निकल जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होती है, the tetrahedral. Pentacarbonyl iron zero is the trigonal bipyramidal, while the hexacarbonyl chromium is the octahedral. यहाँ पर आप उसकी सबकी शेप देख सकते हैं, ठीक है। So this is the tetrahedral shape है, निकल के जो कोवालेंट बॉन्ड, सॉरी कार्बोनिल के साथ बॉन्डिंग है टेट्रा कार्बोनिल निकल, ठीक है। यहाँ पर penta carbonyl iron zero oxidation state है, सभी की यहाँ पर जीरो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है। यहाँ पर जो ऑक्टाहेड्रल शेप है वो ये शो कर रहा है, ये यहाँ पर ब्रिज की फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। अगर हम एक को कंसिडर करते हैं तो यहाँ पर टेट्राहेड्रल शेप ही बनेगी आपकी, क्योंकि अगर बॉन्डिंग देखें तो यहाँ पर फोर के साथ एक, एक के साथ चार, कार्बोनिल कंपाउंड्स अटैच हैं, ठीक है। सेम वे में यहाँ पर भी वही केस है पाँच वाला। तो यहाँ पर, अ, एक्चुअली यहाँ पर हमें जो डिस्कस करना है वो एक इंपॉर्टेंट बॉन्ड डिस्कस करना है, that bond is called synergic bond. तो the metal carbon bond in the metal carbonyl process is both S and P character. इसके अंदर एस करेक्टर भी होता है और पी करेक्टर भी होता है। Due to this reason M C, ये मेटल एंड कार्बन, क्योंकि एक मेटल होगा और दूसरा जो, अ, लिगेंड के तौर पे यहाँ पर बॉन्ड की फॉर्मेशन कर रहा होगा वो कार्बन है। सो यहाँ पर अपन इसको कंसीडर करें तो कार्बन, कार्बन जो है इसको लोन पे डोनेट कर रहा है बाय डोनेटिंग these electron. सो इस, इस इलेक्ट्रॉन से वो अपने, अ, जो है डेटिव बॉन्ड की फॉर्मेशन कर रहा है। तो कौन सा बॉन्ड बनेगा यहाँ पे, सिग्मा बॉन्ड बनेगा। Is form by the donation of the lone pair of the electrons on the carbonyl carbon into the vacant orbital of the metal. So ये डी ऑर्बिटल है मेटल का जो खाली पड़ा हुआ है, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन गिवन दिए जा रहे हैं किसकी, किसके, कार्बन के। तो ये कौन सा बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ। दूसरी तरफ metal carbonate car, metal carbon pi bond formation by the donation of a lone pair of the electron from a filled d orbital of the metal into the vacant antibonding pi star orbital of the carbon monoxide. Now see what is happening. ये जो ऑर्बिटल है, अ, मेटल का, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल है, ठीक है। ये क्या करेंगे, जब ये यहाँ पे कार्बन के, ये स्पेशली दो, दो ही जगह बॉन्डिंग होती है, एक नाइट्रिक ऑक्साइड और कार्बोनिल के अंदर, इसको बोलते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग। यहाँ से तो, अ, बॉन्डिंग हुई कार्बन के कारण, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ये बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं वैकेंट कार्बन के ऑर्बिटल्स के साथ बॉन्ड का फॉर्मेशन करके, बैक बॉन्डिंग जिसे हम बोलते हैं, this is called the back bonding. तो ये बैक बॉन्डिंग बनाएँगे, इसको बोलते हैं सिनर्जिक बॉन्डिंग। लोन पेयर जो कार्बन की वजह से डोनेट हुए उसको सिग्मा बॉन्ड बोलते हैं, और जो लोन पेयर डी ऑर्बिटल में प्रेजेंट है मेटल के, वो कार्बन को प्रोवाइड कर रहे हैं, उसको बोलते हैं बैक बॉन्डिंग यानी कि सिनर्जिक बॉन्डिंग, ठीक है। The metal और to the ligand bond create a synergic effect which strength the bond between the carbo carbon monoxide and the metal, ठीक है। एक्चुअली ये बॉन्ड यूजली जितने भी अभी अपन ने किए मेटल और ली-, अ, जो लिगेंड के बीच में बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ वो नॉर्मल सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड होता है, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। बट यहाँ पर आप देख रहे हैं सिग्मा बॉन्ड के साथ यहाँ पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन भी हो रहा है। ड्यू टू दिस रीजन ये बॉन्ड थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, इसकी स्ट्रेंथ जो है वो बढ़ जाती है। Now stability of the coordination compound, stability के अंदर हम क्या देख रहे हैं, स्टेबिलिटी के अंदर हम देखेंगे कि हमने सभी के सभी जो स्पीशीज़ हैं इसको क्या मान लिया कि ये सभी के सभी, अ, <clears throat> इक्विलिब्रियम पर है। अब देखिए कि इक्विलिब्रियम की एक खास बात होती है, ए प्लस में B is in equilibrium with C plus D, तो इसका हर इक्विलिब्रियम का एक कांस्टेंट होता है जिसे हम के सी बोलते हैं। के सी के अंदर क्या होता है, सी का कंसंट्रेशन, डी का कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय ए का कंसंट्रेशन इंटू बी का कंसंट्रेशन, ठीक है। तो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन अगर जनरल वे में रखे जाए तो डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन होता है। तो हम यहाँ उसकी बात करेंगे और यहाँ से उसकी स्टेबिलिटी को कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि मेटल प्लस लिगेंड, जो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इसको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बोल दिया, ये एम एल फोर बन रहा है टोटल यहाँ पे, M L four, M plus L four से एम एल फोर बनेगा, पर चार स्टेप्स में बना, पहले एम एल बना, फिर एम एल के साथ फिर एक एल जुड़ा तो एम एल टू बना, फिर एम एल टू के साथ फिर एल जुड़ा तो एम एल थ्री बना, और लास्ट में क्या बन गया एम एल फोर। अब ये सभी के सभी रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर हैं तो सभी के सभी कॉन्स्टेंट्स भी अलग अलग होंगे। तो यहाँ पर के वन बनाया, product divided by reactant, product divided by reactant, product divided by reactant हमें अल्टीमेटली यहाँ पर मिल गया। Where K one, K two etcetera जो है स्टेप वाइज स्टेबिलिटी कांस्टेंट यहाँ पर बोल के, जितनी ज़्यादा वैल्यू के वन की होगी उतना ही आपके प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होगी, क्योंकि यहाँ पर K one is directly proportional to किसके है, एम एल से लेकर के, अगर मैं फोर की बात करूँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, एम एल फोर के। तो नेचुरली है कि जिसकी इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उतना ही हमारा प्रोडक्ट बनेगा और उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा। तो हम इसको कंबाइनली इसकी अगर बात करें तो इसकी वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, तो relation with the step wise and the overall stability of the constant is, इसको बीटा फोर बोलते हैं। तो अगर, अ, सिक्स का केस होगा तो बीटा सिक्स बोलेंगे, so that will be K one into K two into K three up to K N, ठीक है। सबको हमने मल्टीप्लाई कर दिया जो जी सभी कांस्टेंट की। तो इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट और dissociation constant of the coordination define as the reciprocal of the formation constant. So this beta four is called formation constant, इसे हम क्या बोलते हैं, फॉर्मेशन कांस्टेंट। और इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट आपसे पूछा जाता है तो इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट को हम कैसे डिनोट करते हैं, वन बाय बीटा फोर। उसका जस्ट आप क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे, तो वो आपका क्या आ जाएगा, इंस्टेबिलिटी कांस्टेंट। क्लियर। सो यही हमारे, अ, स्टेबिलिटी के अंदर डिस्क्राइब है। So now at last we will discuss about the importance of the coordination compounds. Importance क्या है, use in many qualitative and quantitative chemical analysis, जो प्रैक्टिकली हम इसको देख सकते हैं। Hardness of the water is estimated by the simple titration with the, uh, disodium E D T A. ये <clears throat> अभी हमने बात की थी ई डी टी ए की, तो उसके अंदर अगर ये स्टेबल होता है तो किस फॉर्म में स्टेबल होता है, that is N A to के साथ ही स्टेबल होता है। Extraction process of the metal like दो silver and gold make use of the complex formation, ठीक है। इसकी एक्सट्रैक्शन जो है वो एक्चुअली uh, सबसे पहले एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होती है, उसके बाद हम इसे एक्सट्रैक्ट करते हैं। Purification of the metal uh, can be achieved through the formation of the sub- subsequent decomposition of their coordination compound. उसकी प्यूरिफिकेशन भी एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन है pigment responsible the photosynthesis chlorophyll with the coordination compound of the magnesium. ठीक है, जैसे ब्लड के अंदर आयरन है, आयरन के कॉम्प्लेक्सेस हैं हीमोग्लोबिन के अंदर। सेम वे में हम ऑलरेडी एक बार पहले बात कर चुके हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड और use in the catalyst for the many industrial process. ठीक है, बहुत सी इंडस्ट्रियल प्रोसेस के अंदर एज ए कैटलिस्ट भी काम।